Hello everyone, Ram net JRF channel में आपका स्वागत है। आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे mock test-3. इससे पहले मैंने दो मॉक टेस्ट करवा दिए हैं, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप वो भी देख लें, जिससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स, आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी हिंदी साहित्य से कर रहे हो, जैसे TGT, PGT, NET JRF, assistant professor and PhD, तो सभी के लिए ये क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड्स, आइए mock test-3 का पहला क्वेश्चन देखते हैं। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही बनी बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहें। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। गलत जोड़े को छाटिए। ए पाहुड़ दोहा राम सिंह की, बी वर्ण रत्नाकर दामोदर शर्मा की, सी शब्दानुशासन हेमचंद्र की और डी कीर्तिलता विद्यापति की। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी, ये गलत है और ये तीनों ही ठीक हैं। पाहुड़ दोहा राम सिंह की, शब्दानुशासन हेमचंद्र का और कीर्तिलता विद्यापति की, तो ये तीनों ठीक हैं, ये हमारा रॉन्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपभ्रंश का व्याकरण है। ए उक्ति व्यक्ति प्रकरण, बी शब्दानुशासन, सी पाहुड़ दोहा और डी वर्ण रत्नाकर। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी शब्दानुशासन। अपभ्रंश का व्याकरण है शब्दानुशासन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि बिहारी मुख्यतः किस रस के कवि हैं? ए करुण रस, बी भक्ति भक्ति, सी श्रृंगार और डी वीर। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा सी, कवि बिहारी मुख्यतः श्रृंगार रस के कवि हैं। अगला है फोर्थ क्वेश्चन, खुसरो का जन्म स्थान क्या है? A Badaun, B Bulandshahr, C Etah और डी मैनपुरी। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा एटा। खुसरो का जन्म स्थान एटा में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्रुखाबाद में बोली जाने वाली भाषा है। ए बांगरू, बी कन्नौजी, सी बुंदेली और डी ब्रजभाषा। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी कन्नौजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं छठा, ढाई अक्षर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए, प्रस्तुत पंक्ति के रचयिता हैं A Mirabai, B Kabirdas, C Jaisi और डी तुलसीदा तुलसीदास। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी कबीरदास। ढाई अक्षर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए, यह पंक्ति कबीरदास जी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लहंदा भाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है?
ए ब्राचर्ड, बी कैकरा, सी पैशाची और डी मागधी। तो लहंदा भाषा का विकास किस अपभ्रंश में हुआ है, ये पूछा गया है इस क्वेश्चन में। तो इसका राइट ऑप्शन होगा सी पैशाची। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपभ्रंश के समय बोलचाल की भाषा कौन सी थी? ए संस्कृत, बी देशभाषा, सी अवहट्ट और डी hindi. तो इसमें पूछा गया है अपभ्रंश के समय बोलचाल की भाषा कौन सी थी, तो इसका राइट ऑप्शन होगा बी देशभाषा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बोली पश्चिमी hindi की नहीं है? ए ब्रजभाषा, बी बुंदेली, सी खड़ी बोली और डी अवधी। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा डी अवधी। ये तीनों ही पश्चिमी hindi की बोली हैं, ब्रजभाषा, बुंदेली और खड़ी बोली ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वियोगात्मक भाषा है ए hindi, बी अपभ्रंश, सी संस्कृत और डी प्राकृत। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी अपभ्रंश। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पश्चिमी hindi की बोली है ए बघेली, बी भोजपुरी, सी अवधी और डी बांगरू। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा डी बांगरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा शामिल नहीं है? तो A Bodo, B Maithili, C Bhojpuri और डी डोगरी। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा सी भोजपुरी नहीं है और ये तीनों ही बाईस भाषाओं में शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिमी hindi की बोली नहीं है ए खड़ी बोली, बी बांगरू, सी गढ़वाली और डी ब्रजभाषा। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा सी, ये पश्चिमी hindi की बोली नहीं है ये और ये तीनों ही हैं, खड़ी बोली, बांगरू और ब्रजभाषा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, खड़ी बोली को सम्मिलित किया गया है ए पश्चिमी hindi में, बी राजस्थानी में, सी पहाड़ी में और डी दक्षिणी hindi में। तो खड़ी बोली को सम्मिलित किया गया है, इसका राइट ऑप्शन होगा ए पश्चिमी hindi में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अष्टछाप का कवि कौन नहीं है? A Maluk Das, B Surdas, C Parmanand Das और डी कुंभन दास। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा ए मलूक दास अष्टछाप के कवियों में नहीं आते और ये तीनों ही आते हैं, सूरदास, परमानंद दास और डी कुंभन दास। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वीराज रासो की रचना सुख सखी ने संवाद में किस विद्वान ने मानी है? ए आचार्य शुक्ल ने, बी मिश्र बंधु ने, सी ग्रियर्सन ने और डी आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा डी आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने पृथ्वीराज रासो की रचना सुख सुखी संवाद में मानी है। अगला क्वेश्चन है, विद्यापति ने अपनी किस कृति को कहानी कहा है? ए भूपरिक्रमा, बी पदावली, सी कीर्ति पताका और डी कीर्तिलता। तो इसका राइट ऑप्शन होगा डी कीर्तिलता। विद्यापति ने अपनी कीर्तिलता को कहानी कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित हिंदी समाचार पत्रों का कालक्रम क्रमानुसार सही क्रम बताना है। तो आइए ऑप्शन देखते हैं। ए कर्मवीर, आज, विशाल भारत और जनसत्ता। बी ऑप्शन देखते हैं, आज, कर्मवीर, विशाल भारत और जनसत्ता। सी जनसत्ता, विशाल भारत, कर्मवीर और आज। और डी ऑप्शन है विशाल भारत, जनसत्ता, कर्मवीर और आज। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा ए, सबसे पहले कर्मवीर, उसके बाद आज, विशाल भारत और जनसत्ता। तो कर्मवीर का टाइम होगा 1980 और आज का टाइम है 1920। उसके बाद आता है विशाल भारत, इसका टाइम है 1928 और उसके बाद आता है जनसत्ता, इसका टाइम है 1980। तो ये कालक्रम के क्वेश्चन भी हमें बहुत कंफ्यूज करते हैं, लेकिन अगर आप इनकी बार बार प्रैक्टिस करते हो तो ये आसानी से सोल्व हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, या सिर नवे न राम को नाही गिरियो टूट, आन देव नहीं परसिए यह तन जाया छूट। ये पंक्तियाँ किसकी हैं? ए चरणदास की, बी गोरखनाथ की, सी खुसरो की और डी विद्यापति की। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ए चरणदास की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिकाल को अत्यधिक विरोधी और व्याघातों का युग कहने वाले आलोचक कौन हैं? A Nagendra, B Dhirendra Verma, C Rahul Sankrityayan और डी हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इसका राइट ऑप्शन होगा B Dhirendra Verma. Next question है, इसमें नई कहानी आंदोलन के प्रारंभकर्ताओं में से कौन नहीं है? A Kamleshwar, B Rajendra Yadav, C Gyanranjan और डी मोहन राकेश। तो 21 का हमारा राइट ऑप्शन होगा सी ज्ञान रंजन नहीं है। अगला क्वेश्चन है, मैं हिंदुस्तान की तूती हूँ, ये किसने कहा है? रहीम ने, विद्यापति ने, खुसरो ने और गोरखनाथ ने। तो इसका राइट ऑप्शन होगा सी खुसरो ने कहा है कि मैं हिंदुस्तान की तूती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तक जलन हथ दे चली गजन नरपकाज, ये पंक्तियाँ किसकी हैं? ए जलन की, बी चंद्रबरदाई की, सी जगने की और डी जयानक की। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी चंद्रबरदाई की। तो लास्ट में जब चंद्रबरदाई अपने पुत्र जल्हण से कहते हैं पुस्तक जलन हथ दे चली गजन नरपकाज, ये चंद चंद्रबरदाई जी पृथ्वीराज के साथ जा रहे हैं, तब ये जल्हण के हाथों, अपने बेटे जल्हण के हाथों में ये पुस्तक सौंपते हैं और तब ये पंक्तियाँ कहते हैं। तो ये भी हमें याद रखनी है, कई बार यह क्वेश्चन आया है।
अगला क्वेश्चन है, रचनाकाल के अनुसार पत्रिकाओं का सही अनुक्रम रेखांकित कीजिए। ए हिंदी प्रदीप ब्राह्मण भारतेंदु सदादर्श, बी सदादर्श हिंदी प्रदीप ब्राह्मण और भारतेंदु, सी भारतेंदु ब्राह्मण हिंदी प्रदीप और सदादर्श, डी ब्राह्मण भारतेंदु हिंदू हिंदी प्रदीप और सदादर्श। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी सदादर्श हिंदी प्रदीप ब्राह्मण और भारतेंदु। तो सदादर्श का टाइम देखते हैं हम होगा अठारह सौ चौहत्तर। उसके बाद है हिंदी प्रदीप, इसका है अठारह सौ सतहत्तर। उसके बाद देखते हैं ब्राह्मण का है अठारह सौ अस्सी और लास्ट में है भारतेंदु, तो इसका है टाइम अठारह सौ तिरासी। तो ये भी हमें याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। पच्चीसवां संदेश रासक क्या है? ए गीति काव्य, बी चरित काव्य, सी महाकाव्य और डी खंड काव्य। तो संदेश रासक एक खंड काव्य है, इसका राइट ऑप्शन होगा डी। तो फ्रेंड्स, आज हमने इस वीडियो में 25 एमसीक्यूज़ किए और ये एमसीक्यूज़ कंप्लीट सिलेबस से हैं। तो ये एमसीक्यूज़ आपको कैसे लगे और आपके कितने क्वेश्चन सही हुए 25 में से, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ। तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो भी स्टूडेंट्स हिंदी साहित्य से किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हैं, सभी को इन वीडियोज़ का लाभ पहुँचे। तो फ्रेंड्स, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और अपने जीवन में आगे बढ़ते रहिए। Thank you.